गुरु गोबिल सिंग जी देली के हुए त्रिया चरित्रादे विच्छों आज पंजिमी चरित्रनों शुलू करदा हां इहे दसम गरंथ अर्थाद विची तरनाटक विच दर्ज ने अते इस दी व्याक्यादत सिंजगी ने किती है दंगा जमनादे विचादे कैला खरनादी काती स्थे तसी उस थांते रहन वाले दोग पर तक तोर्टे पशुआ वारदा जीवन जीओ देसन फिर उस मंतरी ने बचने कहे हे पिराना तो प्यारे राजन सुनो मैं तहानू एक और तदी कथा सुनो दाहां अते उस नाल तो हाटे हिर देदा दुख दूर करता है कैला खर दे राजे दी एक सुन्दर इस तोई हंदी सी राज नू नेस्ट होन तो पिचाउन ली उस दे मानवेच विचार कीता उस दी प्रेम कुवरी नादी इक राने सी उस राजे न बिर्द जानके बहुत डर गई इस दे कार एक वी पुटर नहीं यही चिंता उस दे मानवेच सी इस दे कार पुटर पैदा नहीं होया अते राजे बिर्द हो गया काम केड़ा करन तो एह रह गया है अते पुटर पैदा नहीं कर सकदा राणी ने सोचिया, ताँ आते कोई चित्र कबना चाहिदा है, आते राज नुकरों बाहर जान नहीं दिना चाहिदा किसे होड़ दा पुत्र लेके पाल लेना चाहिदा है, आते मुह तो राजी दा नाम दस्या जाना चाहिदा है एक गर्बवदी इस्तरी उदी सी, उसनू राणी ने कोल बिला लिया राणी नू गर्बट हैर गया है, जगद विच एह गल्ट मादिती उसनू बहुत सारा तांदिता आते उस्ता पुत्र मुल ले लिया राजी दे कर पुत्र पैदा होया, इस तरह कहे के जशन मनाया बूमा, पतां आते ताडियन उब्यांत तांदिता आते सब ने सोच के उसदा नाम शेर सिंग रखिया कुझ समय बाद राजा मार गया आते उते शेर सिंग राजा बन गया उसनों सारे लोग राजा राजा कहन लगे, पर उस दे पेदनों को ही नहीं जान दा सी करम देख अर्थात फागदी चाद करके कंदले तो राजा बन गया इस तरही ने चित्र करके मुमूली वक्तितों राजा बना दिता एहे सी पंजीवा पंजीवा चित्तर